हेलो दोस्तों, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल UV Competitions में स्वागत है। मेरे प्यारे साथियों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने संविदा नर्स GNM भर्ती 2023 का Final Result एवं Cutoff Marks जारी कर दिया है। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की तरफ से लेटेस्ट न्यूज है, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने संविदा नर्स GNM भर्ती 2023 का Final Result एवं Cutoff Marks जारी कर दिया है। साथ ही मेरे बोर्ड द्वारा राजस्थान संविदा भर्ती नियम 2022 के अंतर्गत राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन चिकित्सा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग के लिए samvida nurse GNM भर्ती 2023 कुल 2338 पदों पर हुई। इनके पड़ो, पदों में बढ़ोतरी होने के बाद 2338 पदों की यह भर्ती है, जिसमें गैर अनुसूचित क्षेत्र के 2118 पद और अनुसूचित क्षेत्र के 220 पद है। साथियों मेरे GNM भर्ती 2023 पूर्ण रूप से संविदा आधारित भर्ती है तथा राज्य सरकार के निर्देशानुसार यह केवल एक वर्ष या बढ़ी हुई अवधि या परियोजना अवधि तक ही होगी। साथियों मेरे ऑनलाइन आवेदन 6 जुलाई 2023 को राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा विज्ञप्ति जारी की गई। ऑनलाइन आवेदन मांगे गए और भर्ती परीक्षा का आयोजन 3 फरवरी 2024 को किया गया। मेरे प्यारे साथियों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने 2338 पदों के एवज में लगभग दो गुना कैंडिडेट्स को डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए लिस्टेड किया है। इन दो गुना कैंडिडेट्स का डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन की सूचना अलग से मिलेगी, उसकी डेट अलग से निर्धारित की जाएगी। मेरे प्यारे साथियों, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के बाद इन कैंडिडेट्स का नाम राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन चिकित्सा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग को नियमानुसार भेजा जाएगा। मेरे प्यारे साथियों, जो कैंडिडेट डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए क्वालिफाई हुए हैं उन कैंडिडेट्स का रोल नंबर राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने गैर अनुसूचित क्षेत्र और अनुसूचित क्षेत्र का अलग-अलग, साथ ही साथ गैर अनुसूचित क्षेत्र और अनुसूचित क्षेत्र की कट ऑफ भी अलग-अलग राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने जारी कर दी है।
गैर अनुसूचित क्षेत्र के पदों की संख्या 2118 है और अनुसूचित क्षेत्र के पदों की संख्या 220 है। गैर अनुसूचित क्षेत्र के रोल नंबर राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा जारी किए कर दिए गए हैं। अभ्यर्थी अपने रोल नंबर राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट www.rsmssb.rajasthan.gov.in से देख सकते हैं या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर भी पीडीएफ डाउनलोड करके देख सकते हैं। आइए बात करते हैं नॉन टीएसपी यानी कि गैर अनुसूचित क्षेत्र के कट ऑफ की। जीएनएम भर्ती 2023 की कट ऑफ रही है जनरल के लिए दो सौ ग्यारह पॉइंट चौंतीस जीरो दो नंबर, जनरल फीमेल की रही है एक सौ चौरासी पॉइंट तिरपन इकसठ नंबर, जनरल विडो की एक पॉइंट जीरो तीन सौ नौ नंबर, जनरल डाइवर्स की एक सौ नौ पॉइंट सत्ताईस चौरासी नंबर, जनरल एक्स की कोई कट ऑफ नहीं है। जनरल ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करें तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की जनरल कट ऑफ है एक सौ चौरासी पॉइंट तिरपन इकसठ नंबर, ईडब्ल्यूएस फीमेल की कट ऑफ है एक सौ चौबीस पॉइंट चौहत्तर तेईस नंबर, ईडब्ल्यूएस विडो की कोई कट ऑफ नहीं है, ईडब्ल्यूएस डाइवर्स की कट ऑफ है तेरह सत्रह पॉइंट बावन अट्ठावन नंबर, ईडब्ल्यूएस एक्स की कोई कट ऑफ नहीं है। एससी कैटेगरी में जनरल की कट ऑफ है एक सौ पिचासी पॉइंट पाँच सौ सड़सठ नंबर, एससी फीमेल की कट ऑफ है एक सौ छियालीस पॉइंट उनतालीस अट्ठारह नंबर, एससी डाइवर्स की कट ऑफ है उन्नीस पॉइंट अट्ठावन छिहत्तर नंबर, एसटी जनरल की कट ऑफ है एक सौ पचास पॉइंट इक्यावन पचपन नंबर, एसटी फीमेल की कट ऑफ है एक सौ बाईस पॉइंट अड़सठ जीरो चार नंबर, एसटी डाइवर्स की कट ऑफ है आठ पॉइंट सत्तानवे उनसठ नंबर, ओबीसी जनरल की कट ऑफ है एक सौ छियानवे पॉइंट नब्बे बहत्तर नंबर, ओबीसी फीमेल की कट ऑफ है एक सौ सड़सठ पॉइंट जीरो एक सौ तीन नंबर, ओबीसी डाइवर्स की कट ऑफ है उनसठ पॉइंट उन्यासी अड़तीस नंबर। एमबीसी की बात करें तो एमबीसी जनरल की कट ऑफ है एक सौ सत्तर पॉइंट दस इकतीस नंबर, एमबीसी फीमेल की कट ऑफ है एक सौ आठ पॉइंट चौबीस चौहत्तर नंबर, एमबीसी डाइवर्स की कट ऑफ है सैंतीस पॉइंट ग्यारह चौंतीस नंबर। सहरिया बारह जिले की आदिम जनजाति जनरल की कट ऑफ है तैंतीस पॉइंट छियानवे छप्पन नंबर और सहरिया फीमेल की कट ऑफ है तैंतीस पॉइंट छियानवे छप्पन नंबर।
गैर अनुसूचित क्षेत्र के हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन की बात करें तो बीएलवी की कट ऑफ है एक सौ, एक पॉइंट जीरो तीन जीरो नौ नंबर, एलडीसीपी की कट ऑफ है सेवेंटी नाइन पॉइंट अड़तीस चौदह नंबर, एमआईएमडी की कट ऑफ है पाँच पॉइंट पंद्रह छियालीस नंबर, एसपी की कट ऑफ है बानवे पॉइंट अठहत्तर पैंतीस नंबर। तो यह कट ऑफ रही थी राजस्थान संविदा नर्स भर्ती यानी कि जीएनएम भर्ती 2023 की गैर अनुसूचित क्षेत्र की। अनुसूचित क्षेत्र के 220 पदों के एवज में दो गुना कैंडिडेट लगभग 440 कैंडिडेट को पास किया गया। उनके रोल नंबर राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने जारी किए। टीएसपी की कट ऑफ की बात करें तो जनरल की कट ऑफ है एक सौ अस्सी पॉइंट इकतालीस चौबीस नंबर, जनरल फीमेल की एक सौ बासठ पॉइंट अट्ठासी छियासठ नंबर, जनरल विडो की उनतीस पॉइंट निवासी उनहत्तर नंबर, जनरल डाइवर्स की सत्तासी पॉइंट बासठ निवासी नंबर। टीएसपी में एससी जनरल की कट ऑफ एक सौ अड़सठ पॉइंट छियालीस चौहत्तर नंबर, एससी फीमेल की एक सौ पचास पॉइंट इक्यावन पचपन नंबर, एससी डाइवर्स की इकहत्तर पॉइंट तेरह चालीस नंबर। एसटी कैटेगरी में एसटी जनरल की कट ऑफ एक सौ इकतालीस पॉइंट तेईस इकहत्तर नंबर, एसटी फीमेल की एक सौ उनतीस पॉइंट निवासी उनहत्तर नंबर, एसटी डाइवर्स की अट्ठाईस पॉइंट छियासी साठ नंबर। टीएसपी में हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन की बात करें तो बीएलवी की कट ऑफ बत्तीस पॉइंट अट्ठानवे सत्तानवे नंबर, एलडीसीपी की पैंसठ पॉइंट सत्तानवे चौरानवे नंबर, एमआईएमडी की चौवालीस पॉइंट बत्तीस निन्यानवे नंबर, एसपी की चार पॉइंट बारह सैंतीस नंबर। तो ये कट ऑफ जीएनएम संविदा नर्स भर्ती 2023 की है। कुछ क्वेश्चंस डिलीट किए गए। सीरीज के अनुसार प्रश्नों की संख्या 1 से 100 थी और प्रत्येक सेट में 3 क्वेश्चन डिलीट किए गए। आइए जानते हैं राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड सभी अभ्यर्थियों के प्राप्तांकों का आकलन निम्न सूत्र द्वारा करता है। इसके अनुसार total marks of a candidate equal to summation of R Q multiply K F minus W Q multiply K F by 4 minus maximum marks गुणा में not attempt question of a particular section या सब्जेक्ट बटे टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस गुणा में 3।
समेशन का अर्थ है sum of marks in all section या सब्जेक्ट्स। आर क्यू राइट क्वेश्चन, सही उत्तर ऑफ ए पर्टिकुलर सेक्शन या सब्जेक्ट। डब्ल्यू क्यू होता है रॉन्ग क्वेश्चंस, गलत प्रश्न ऑफ ए पर्टिकुलर सेक्शन या सब्जेक्ट। तीन क्वेश्चन डिलीट भी किए गए। के एफ होता है की फैक्टर, जिसका मतलब है मैक्सिमम मार्क्स बटे टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस गुणा में total number of question of a particular section या सब्जेक्ट बटे number of valid questions of a particular section या सब्जेक्ट। मेरे प्यारे साथियों, नंबरों की गणना राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा इसी फॉर्मूले के आधार पर की जाती है। साथियों, मेरे 10% से अधिक प्रश्नों में किसी भी विकल्प या गोले को अभ्यर्थी द्वारा गहरा नहीं करने के कारण चौदह सौ छिहत्तर कैंडिडेट्स को अयोग्य घोषित किया गया है। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के प्रत्येक एग्जाम में पांच गोले दिए जाते हैं ओएमआर सीट में, जिनमें से एक ना एक गोला आपको का, गहरा काला या नीला करना ही होता है। साथियों, मेरे गैर अनुसूचित क्षेत्र की वरीयता के आधार पर सूची बनाते समय अनुसूचित क्षेत्र के अभ्यर्थियों को भी वरीयता सूची में शामिल किया गया है, जिससे इन अभ्यर्थियों के रोल नंबर दोनों जगह हो सकते हैं। किसी भी प्रकार की नवीन और लेटेस्ट जानकारी के लिए बोर्ड की वेबसाइट W W W dot R S M S S B dot Rajasthan dot G O V dot in या W W W dot R S S B dot Rajasthan dot G O V dot in का अवलोकन समय समय पर करते रहें। किसी भी प्रकार की अन्य जानकारी के लिए बने रहें और जुड़े रहें आपके और अपने यूट्यूब चैनल UV Competitions के साथ। कुछ जानकारी चाहिए तो कमेंट करें, वीडियो देखते रहें और बने रहें आपके और अपने यूट्यूब चैनल।